कोशिश कर हल निकलेगा आज नहीं तो कल निकलेगा अर्जुन सा लक्षिरक निशाना लगा मरुस्थर से भी फिर जल निकलेगा मेहनत कर पौधों को पानी दे बंजर में भी फिर पल निकलेगा बच्चों इसका मतलब है कि हमें हमेशा कोशिश करते रहना चाहिए और कभी भी हार नहीं मानने चाहिए मैं आपका इस सप्तहा के हिंदी वीडियो में स्वागत करती है ये वीडियो है 31 जन्वरी 2022 से लेकर 4 परवरी 2022 सक चलिए इस वीडियो की शुरुवात हम एक प्रार्थना से करते हैं छोटे बच्चे हम नादान पूजा करते हैं भगवान फूल हमारे तुम रख लेना हमको बुद्धी दे देना हमें बड़ा जल्दी कर देना पड़ लिखकर हम बने महान आएं अपनी मातिक हे काम हे भगवान हे भगवान 31 जन्वरी 2022 इस हब्ते का पहला कार्य है सही शब्द चुने 31 जन्वरी 2022 सही शब्द चुने जैसे कि आप देख सकते हैं एक तरफ से कुछ चित्र दिये गए हैं और दूसरी तरफ कुछ शब्द लिखे गए हैं तो चित्रों को देखकर आपको उनका सही शब्द चुनना है और उन पर गोला लगाना है जैसे कि आप देख सकते हैं पहला आपके लिए किया गया है और पहला चित्र है शलगम का तो हमने शलगम पे गोला लगा दिया अब बाकी के चार आप खुद से करेंगे एक परवरी 2022 को हम करेंगे अक्षर जोडना सबसे उपर हम अपनी कॉपी में देट डालेंगे और हेडिंग लिखेंगे अक्षर जोडो जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे कुछ अक्षर दिये गए हैं और उनको जोड़कर हमें एक शब्द बनाना है जैसे ज़, जमा, ट, जमा, प, जमा, ट, तो बोना जटपट वैसे ही आप बाकी के भी शब्द करेंगे नए दिन की शुरुबात नए मुस्कान के साथ और आज हम करेंगे सुलेख और आज तारीख है दो फरवरी 2022 आज की हम डेट डालेंगे दो फरवरी 2022 और हेडिंग आएगी सुलेख अपने हेंड वाइटिंग को और सुन्दर बनाने के लिए आज हम सुलेख गाभ्याद करेंगे जैसा कि आप देख सकते हैं मैं आपने यहाँ पर कुछ वाक्य लिखे हैं वही वाक्य सुन्दर सुन्दर आप अपनी नोट बुक में लिखेंगे अभ्यास कार रिया तीन परवरी 2022 और आज का दिन है थर्सडे तीन परवरी 2022 जैसे कि आप देख सकते हैं मैं आपने इस इमेज में कुछ सबजियां चिपकाई हैं वैसे ही आप भी इन ही चार सबजियों को अपनी कॉपी में पेस्ट करेंगे और उनके नाम नीचे लिखेंगे नया दिन नई मुस्कान के साथ आज हम करेंगे वाक्य बनाओ और आज है चार परवरी 2022 चार परवरी 2022 और आज हम करेंगे वाक्य बनाओ जैसा कि आप देख सकते हैं, यहाँ पर पांच शब्द दिये गए हैं कसरत, अदरक, उपवन, सरकस और शर्बत मैम ने कसरत का वाक्य पहले ही आपके लिए बनाया हुआ है अजय कसरत कर इसी तरहें, बाकी चाड़ शब्धों के भी वाक्य आप अपनी नोटबुक में सुन्दर सुन्दर लिखेंगे आप सभी बच्चों को प्यार भरा धन्यवाद